Hello and welcome friends, T D S को लेकर के एक नई वीडियो बना रहा हूं और इस वीडियो में हम परचेज voucher में क्या टीडीएस काटा जा सकता है, क्या ये पॉसिबल है कि हम परचेज voucher में टीडीएस काट पाएंगे, तो इसी के बारे में डिटेल में बात करेंगे। और बात इस बात पर भी करेंगे कि अगर आपके बिजनेस का टर्नओवर कितना हो जाए कि आपको टीडीएस काटना होगा, कितने टर्नओवर पे टीडीएस काटना होगा। तो एक करोड़ से ज्यादा का टर्नओवर है तो उस पर टीडीएस काटना होगा आपको, ठीक है। अभी बात करेंगे हम कि हम कैसे परचेज voucher में टीडीएस काटेंगे। तो चलते हैं कि टीडीएस ऑप्शन चालू किया है या नहीं। तो इसके लिए एफ इलेवन की प्रेस कीजिए आप सिंपली, और यहां से आ जाइए स्टेटरी एंड टैक्सेशन पे इंटर प्रेस कीजिए। यहां से आपको आना है, अच्छा gst भी इनेबल कर रहे हैं हम, इसके साथ साथ हम gst भी लगाएंगे, तो दोनों लगाएंगे। तो यहां पर वाई प्रेस कीजिए, यहां पर भी वाई प्रेस कीजिए, यहां पर ये इस तरह से आ जाएगा और यहां पर हम जीएसटी आईएन नंबर डाल देंगे और यहां पर टैली इसको वेरीफाई करेगा। फिर यहां पर ई वे बिल को नो रखता हूं, यहां पर enable tax liability on advance इसको नो रखता हूं। यहां पर आते हैं, यहां पर इसको वाई प्रेस कर देना है, set oblique alter G S T detail को, तो वाई प्रेस कर दीजिए। और एडिशनल ऑप्शंस आपको अगर नो शो हो रहे हो तो कीबोर्ड से एफ ट्वेल्व की प्रेस कर दीजिए, एच एस एन कोड वाला ऑप्शन इनेबल हो जाएगा और टैक्स टाइप्स ये जो ऑप्शन है और ये भी इनेबल हो जाएगा। यहाँ से अगर वाई प्रेस कर देते हैं तो तो ये इस तरीके से आएगा। अब यहाँ पे एंटर प्रेस करते हुए यहाँ आ जाते हैं, तो निन्यानवे परसेंट के हिसाब से हमने लगाया है। यहाँ पर आपको टैक्सेबल रखना है, ये बात आपको ध्यान देनी है। एंटर प्रेस करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे और एंटर प्रेस करते हुए इसको एक्सेप्ट करा लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर टीडीएस को भी इनेबल करना है तो वाई प्रेस करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे तो टीडीएस इनेबल होगा। फिर यहाँ वाई प्रेस करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे तो ये इस तरह से खुल करके हमारे सामने एक विंडो आएगी। यहाँ पर हमको टेन नंबर डालना है, टेन नंबर एक रजिस्ट्रेशन नंबर होता है। फिर उसके बाद से डिडक्शन होगा टैक्स, तो वो कहाँ जाएगा, तो वो अकाउंट नंबर आपको डालना है और यहाँ पर ये दे देंगे, एंटर प्रेस करेंगे। अब ये सही हो गया, एंटर प्रेस करेंगे, कंपनी रखेंगे डिडक्टर टाइप, और यहाँ पर जब हम आएंगे तो यहाँ पर हमको वापस से क्या प्रेस करना है, एफ ट्वेल्व की, ठीक है। तो ये देखिए ये तीनों ऑप्शंस हमने यस कर रखे हैं और एंटर प्रेस कीजिए। अब यहाँ से बाहर आ जाते हैं, ठीक है। अब हम यहाँ पर लेजर्स क्रिएट करेंगे, तो अकाउंट इन्फो में जाकर के लेजर्स में जाना है आपको। ये लेजर्स में आ गए, यहाँ क्रिएट पर आ जाइए। सबसे पहला लेजर हम क्रिएट करेंगे एक्सपेंस वाला। तो एक्सपेंस का पहला लेजर रेंट ऑन बिल्डिंग, अगर हमने कोई आ, मकान भाड़े पे लिया है तो उसके लिए जो लेजर बना रहे हैं वो यहाँ पे बनाएंगे। और ये जो रेंट ऑन बिल्डिंग बिल्डिंग होगा वो हमारा क्या होगा, वो हमारा होगा indirect expense. Indirect expenses choose कर लीजिए। ये देखिए इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस आ गया। यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ से आपको एंटर प्रेस करना है, एंटर प्रेस करना है, एंटर प्रेस करना है और यहाँ पे कॉस्ट सेंटर एप्लीकेबल है, इसको not applicable कर देता हूँ मैं। यहाँ पे gst एप्लीकेबल रहेगा, सेट अल्टर gst डिटेल को येस करना है, एंटर प्रेस करना है। अब यहाँ पर क्या है कि हम एंटर प्रेस करते हैं, अभी डिस्क्रिप्शन नहीं डालता हूँ। यहाँ पर आते हैं नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन, यहाँ पर रजिस्टर्ड डीलर के लिए परचेज टैक्सेबल यूज होता है, तो हम परचेज टैक्सेबल ही ले लेते हैं। एंटर प्रेस करेंगे, यहाँ पर जो भी टैक्स कट रहा है आपका अठारह परसेंट gst कट रहा है, तो ये gst की डिटेल आपको यहाँ डालनी है, ठीक है। ये गुड्स सर्विसेज है, गुड्स नहीं है बल्कि सर्विसेज है, यहाँ सर्विसेज कर दिया और एप्लीकेबिलिटी ऑफ tds एप्लीकेबल। इसके बाद से यहाँ पर tds हमें एप्लीकेबल रखना है, एंटर प्रेस करेंगे। नेचर ऑफ पेमेंट यहाँ पे आ रहा है, तो अल्ट के साथ C प्रेस कीजिए, नेचर ऑफ पेमेंट आप बना लीजिए, ठीक है। तो नेचर ऑफ पेमेंट में क्या क्या दे सकते हैं हम, जैसे सपोज कीजिए हम लोग बिल्डिंग के लिए, तो यहाँ पे मैं रेंट ऑन बिल्डिंग ही कर देता हूँ, बिल्डिंग, ठीक है। एंटर प्रेस करता हूँ और ये जिस सेक्शन के अंतर्गत आएगा वो यहाँ पे डाल देंगे, नाइंटी फोर आई के अंतर्गत आता है, ये हमने डाल दिया। एंटर प्रेस किया, एंटर प्रेस किया, पेमेंट कोड आप डाल दीजिए। फिर यहाँ पर जब आएंगे तो ये दिया हुआ है रेट फॉर इंडिविजुअल, पेन यहाँ पर टेन परसेंट रहेगा और यहाँ पर फाइव परसेंट, ठीक है। और यहाँ पर थ्रेशोल्ड लिमिट आ रहा है, एग्जेम्पशन लिमिट, तो यहाँ पर क्या करेंगे हम डाल देते हैं एक लाख अस्सी हजार, तो यहाँ पे एक लाख अस्सी हजार डाल दिया और एंटर करके एक्सेप्ट करा लेंगे इसको, ठीक है। ये वैट भी चालू रखा है लेकिन वैट से हमें कोई मतलब नहीं है अभी, ठीक है। एंटर प्रेस करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे और एंटर प्रेस कर लेंगे। पार्टी की जरूरत है तो यहाँ अमित नाम से सन्ड्री क्रेडिटर पार्टी बना रहा हूँ, अमित सी लिख देता हूँ जिससे पता चलेगा ये क्रेडिटर पार्टी है। एस प्रेस करेंगे, सन्ड्री क्रेडिटर ग्रुप के अंडर इसे डाल देंगे, एंटर प्रेस करेंगे, एंटर प्रेस करते हुए यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर tds डिडक्टेबल को यस करना है आपको। डिडक्टी टाइप क्या होगा, यहाँ पर डिडक्टी टाइप आप जब यहाँ पर आएंगे तो आपको बहुत सारे डिडक्टी टाइप शो होंगे। ये देखिए यहाँ पर आपको यहाँ पे क्या रखना है, आप इंडिविजुअल रख सकते हैं, इंडिविजुअल रेजिडेंस या कुछ इस तरह की चीजें रख सकते हैं। मैं फिलहाल यहाँ पर इंडिविजुअल रेजिडेंसी कर देता हूँ, एंटर प्रेस करता हूँ, एंटर प्रेस करता हूँ और एंटर प्रेस करते हुए इसको यहाँ पर पेन की डिटेल्स है तो यहाँ पेन की डिटेल आप डाल सकते हैं, ठीक है। अप्लाइड ये दिया हुआ है, ठीक है, अवेलेबल दिया हुआ है, हम अवेलेबल कर देते हैं यहाँ पे। एंटर प्रेस किया, एंटर प्रेस किया और यहाँ पे G S T I N number जो भी है वो डाल दीजिए। एंटर प्रेस किया और एंटर प्रेस करके इसको एक्सेप्ट करा लिया हमने, ठीक है। अब ये दो लेजर्स हमारे पास क्रिएट हो गए। tds का लेजर बना लेते हैं, तो यहाँ पे tds ऑन पेमेंट कर देता हूँ ये पेमेंट कर दिया हमने और यहाँ पर एंटर प्रेस करते हुए नीचे आ जाइए और यहाँ पर आ जाएगा ड्यूटीज एंड टैक्सेस। ये देखिए ये ड्यूटीज एंड टैक्सेस का लेजर इसमें दिखाई पड़ रहा है। अब इसमें तमाम चीजें आपको दिख रही होंगी। एक्चुअली मैंने क्या किया है, वैट को भी इनेबल कर रखा है, तो इतनी सारी चीजें आपको दिख रही हैं। तो यहाँ पर हमें टीडीएस चूज करना है, एंटर प्रेस करना है। यहाँ पर नेचर ऑफ पेमेंट, तो रेंट ऑन बिल्डिंग यहाँ पे कर देंगे हम, हमने बना रखा है पहले से। एंटर प्रेस करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे और इसको भी अब एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये हमारा हो गया टीडीएस, ठीक है। ये हम अपनी एंट्री पास करते हैं, यहाँ से बाहर आ जाते हैं और अब अकाउंटिंग voucher में चलते हैं। यहाँ से we press करता हूँ अकाउंटिंग voucher के लिए, तो ये देखिए कुछ इस तरह से ये दिखाई पड़ रहा है हमें। लेकिन हमें कहाँ जाना है, हमें जाना है परचेज voucher में। तो यहाँ पर आप क्लिक कर दें परचेज voucher के लिए। अभी देखिए ये आइटम इनवॉइस के फॉर्मेट में है, ठीक है। आइटम हमें परचेज नहीं करना है, तो आपको यहाँ अल्ट के साथ आई प्रेस करना है, तो ये इस फॉर्मेट में आ जाएगा। अब हमें क्या करना है, अब यहाँ पर सप्लायर का इनवॉइस नंबर हम डालेंगे, एंटर प्रेस करेंगे, वो डेट आ जाएगी। कॉस्ट सेंटर छोड़ देता हूं अभी। ये जो है यहाँ पर क्रेडिटर पार्टी का लेजर आएगा। आपको याद है हमने क्या बनाया था, अमित सी, ठीक है। ले लीजिए यहाँ पर एंटर प्रेस करते हुए यहाँ आ जाइए और एंटर प्रेस करके एंटर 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 करते हुए और इसको एक्सेप्ट कराइए। यहाँ पर आइए, अब यहाँ पर जो सर्विस आप परचेज कर रहे हैं उसको ले लीजिए। जैसे हमने रेंट ऑन बिल्डिंग किया है तो ये रेंट ऑन बिल्डिंग ले लिया हमने। इसके लिए कितना भाड़ा हम परचेज कर रहे हैं उसको ले लीजिए। जैसे हमने रेंट ऑन बिल्डिंग किया है तो ये रेंट ऑन बिल्डिंग ले लिया हमने। इसके लिए कितना भाड़ा हम दे रहे हैं, तो सत्तर हजार रुपए मान लीजिए हम जो हमने gst के लेजर्स बनाए हैं C G S T वो ले लेंगे। तो ये देखिए C G S T apply हो गया। अब एस जी एस टी की बात करते हैं यहाँ से, तो ये देखिए एस जी एस टी भी अप्लाई हो जाएगा। अब यहाँ पर टीडीएस की बात करेंगे तो टीडीएस ऑन पेमेंट ये जो हमने बनाया था वो यहाँ पर अप्लाई हो चुका है और देखिए ये माइनस में आ रहा है, यानी कि टीडीएस माइनस करके आ रहा है। तो इसके बाद आपको क्या करना है, एंटर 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 प्रेस करना है और इसको एक्सेप्ट करा लेना है। यहां से देखिए अब ये देख सकते हैं ये एक्सेप्ट हो गया। देख लेते हैं कि जो हमने एंट्री की है वो कहां से दिखाई पड़ेगी। तो दो बार डी प्रेस कीजिए गेटवे ऑफ टैली पर जाने के बाद और यहां से आ जाइए लास्ट में परचेज voucher में। यही वाली जो ट्रांजेक्शन है वो हमने टीडीएस लगाया था, वही वो ट्रांजेक्शन है, ठीक है। अब इसमें क्या करना है आपको, इसमें आपको अल्ट के साथ करना, अल्ट के साथ ए प्रेस करना है। यहाँ पर ट्रांजेक्शन की पूरी डिटेल आ रही है। यहाँ पे देखिए दस परसेंट के हिसाब से आपका टीडीएस कटा हुआ है। आपने पैन कार्ड लगाया था जिसकी वजह से दस परसेंट के हिसाब से टीडीएस कटा है, ठीक है। सत्तर हजार पर सात हजार रुपए टीडीएस कट के आपके सामने दिखाई पड़ रहा है। तो उम्मीद करता हूं ये बात समझ में आई होगी। अल्ट के साथ अगर आई एफ वन प्रेस करते हैं आप तो ये और भी डिटेल में शो होने लगेगी और इसको आप देख पाएंगे। उम्मीद करता हूं इस वीडियो से आपको काफी हेल्प मिलेगी। अगर वीडियो पसंद आती हो तो शेयर कर सकते हैं। Thank you for watching this video.